हेलो दोस्तों, आज के इस नई video में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम उन छात्रों के बारे में बात करेंगे जिसने 2023 में मैट्रिक पास किया है। दोस्तों, जो भी छात्र या छात्राएं 2023 में मैट्रिक पास कर चुके हैं और वो inter में admission लेना चाहते हैं, मतलब वो ग्यारहवीं में admission लेना चाहते हैं, तो, तो उन सभी लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि बिहार सरकार द्वारा जो inter में admission लेने के लिए online form भरे जाते हैं उसका तिथि को जारी कर दिया गया है, उसका डेट को जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों चलिए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं एंड आपको डिटेल में बताते हैं कि आप इस फॉर्म को कब से कब तक ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों इसमें आप देखेंगे मैंने वो नोटिस को यहाँ पे ओपन कर लिया गया है जिसे बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा सभी सोशल मीडिया पे पोस्ट किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे डिटेल में रीड करके आपको बता देता हूँ कि इसमें एक्चुअली लिखा क्या गया है। दोस्तों सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है OFSS के माध्यम से ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन हेतु दिनांक सत्रह मई दो हजार तेईस से छब्बीस मई दो हज़ार तेईस तक करें ऑनलाइन आवेदन। दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो बिहार में inter में admission होता है वो OFSS के पोर्टल के द्वारा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं OFSS के माध्यम से लिखा हुआ है। एंड इसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा सत्रह मई दो हज़ार तेईस से छब्बीस मई दो हज़ार तेईस तक आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे आपको दस दिन तक टाइम दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा राज्य के शिक्षण संस्थानों में ग्यारहवीं कक्षा में online facilitation system for students, ये OFSS का फुल फॉर्म है, online facilitation system for students के माध्यम से नामांकन हेतु ऑनलाइन आवेदन करने की आज तिथि जारी किया गया है। इसके नीचे आप पढ़ेंगे लिखा हुआ है इस संबंध में श्री आनंद किशोर अध्यक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बताया कि OFSS के माध्यम से ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन हेतु विद्यार्थियों को दिनांक सत्रह पाँच से छब्बीस पाँच तक ऑनलाइन आवेदन करने का अवसर प्रदान किया जाएगा। दोस्तों जैसे कि ऊपर भी देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है सत्रह मई से छब्बीस मई तक आपको ऑनलाइन आवेदन करने का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे लिखा हुआ है अतः बिहार बोर्ड सहित CBSE, ICSE एवं देश के अन्य परीक्षा बोर्डों के मैट्रिक उत्तीर्ण एवं पात्र विद्यार्थियों उक्त तिथि के अंतर्गत आवेदन करेंगे। दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो भी छात्र या छात्राएं बिहार बोर्ड से, CBSE बोर्ड से, ICSE बोर्ड से या फिर देश के किसी अन्य बोर्ड से अगर मैट्रिक पास कर चुके हैं तो इसके लिए वो आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे लिखा हुआ विद्यार्थियों को सूचना देवे एवं विस्तृत जानकारी देने हेतु समिति द्वारा विभिन्न समाचार पत्रों में दिनांक सोलह मई दो हजार तेईस को विज्ञप्ति का प्रकाशन किया जाएगा। तो दोस्तों इसमें यह बोला जा रहा है कि जो आपका ऑनलाइन आवेदन होगा inter में admission लेने के लिए, उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो जिसमें सब कुछ सारा डिटेल्स लिखा रहता है, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है या फिर इसके इसे फॉर्म भरने के लिए आपको कौन सा पोर्टल पर जाना है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे सोलह मई दो हज़ार तेईस को प्रकाशित कर दिया जाएगा। एंड दोस्तों लास्ट में यहाँ पे आप पढ़ेंगे लिखा हुआ है विद्यार्थियों द्वारा किए गए आवेदन प्राप्त अंक एवं आरक्षण कोटि के आधार पर समिति द्वारा चयन सूची जारी किया जाएगा, जिसके आधार पर विद्यार्थियों अपने आवंटित संस्थान में नामांकन लेंगे। दोस्तों इसका मतलब यह है कि जो विद्यार्थियों को चयन किया जाएगा inter में एडमिशन लेने के लिए वो उसके मार्क्स के आधार पे या फिर आरक्षण के आधार पे यहाँ पे आपका एडमिशन लिया जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है, इसमें लिखा हुआ साफ साफ। दोस्तों ये हर साल होता है। अगर आपका मार्क्स अच्छा है या फिर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपका ज़्यादा चांस है कि आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा और आप आसानी से inter में admission ले सकेंगे। दोस्तों इस नोटिफिकेशन में इतना ही लिखा गया है कि आपका online admission कब से कब तक स्टार्ट होगा और कैसे स्टार्ट होगा। दोस्तों I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपका inter में online admission कब से कब तक स्टार्ट होगा और कैसे स्टार्ट होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक comment एंड शेयर जरूर करें एंड इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव videos देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो दोस्तों thanks for watching my videos and जय हिंद जय भारत।